हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar और मैंने देखी सूर्या की फिल्म, Tamil Film जिसका नाम है jai bhim, जिसका मेरे को बेसब्री से इंतजार था। मैं बहुत ही इसका वेट किया इस फिल्म का एंड फाइनली मैंने इस फिल्म को amazon prime पे देख लिया। और सबसे बड़ी बेहतरीन बात यह है कि ये फिल्म हिंदी में भी है, तो प्लीज़ जाकर ये फिल्म को वैसे भी देख ही लेना। अब मैं बताऊंगा कि ये फिल्म कैसी लगी। It's so hard hitting film, so hard hitting film. Her moment पे आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे और इसलिए सोचोगे क्योंकि ये फिल्म रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है एंड आप दिमाग हिल जाएगा कि कैसे ये लोग फेस कर रहे हैं। I mean climax में मैंने एक शॉट देखा था जहाँ पर वो जो एक्ट्रेस थी वो ऐसे हाथ ऐसे जोड़ के बारिश की बूंदों के नीचे, वो प्रेग्नेंट थी, वो बेचारी रोते हुए जिस हिसाब से के शुक्रिया अदा करती है सूर्या का ना, that will blow your mind. आप बोलोगे कि यार मैं क्या देख लिया यार, it was simply awesome that. पहली बात तो Tamil film are so brilliant, so brilliant. मैं बहुत सारे फिल्म्स को रिपीट मोड पे देखता हूँ। सरपटा पारंपरिक, कर्णन, मैंने दोनों फिल्म इस साल के, एंड मास्टर मैंने रिपीट मोड पे देखी। Master is entertaining film, उसको तो मैं एंटरटेनमेंट वे में देखा, लेकिन ये दोनों फिल्म को तो मैंने बहुत दिल के करीब रख के देखा था। एंड स्पेशली jai bhim. अब jai bhim तो देखो पौने तीन घंटे की पिक्चर है, लेकिन एक सिंगल सेकंड बोरिंग नहीं है। आप इन्वॉल्व हो, आपको देखना है कि आगे क्या होगा, आगे कितना कयामत मचना बाकी है। एंड that actress जिनका नाम है लीजो मोल जोसे, ऐसे कुछ नाम है उनका, उनका परफॉर्मेंस इतना लाजवाब है। She deserve a national award for that performance. She was more brilliant than Suriya यार, she was more brilliant than every cast. She made me cry, she made me cry. And इतना मैं अभी भी मेरे आंखों में आंसू आ जाएगा मैं बोल दूंगा तो उनके बारे में कुछ भी यार। It was so brilliant and so awesome. Her performance just made me shiver यार, मेड मी शिवर। एंड जिस हिसाब से वो दौड़ती थी, प्रेग्नेंट थी, जिस हिसाब से वो फाइट करती थी जस्टिस के लिए, she was. अब देखो सूर्या की मैं बात करूँ तो मैं उनको कंसीडर करता हूँ तमिल इंडस्ट्री के कमल हसन एंड विक्रम का मिक्सचर ही मैं उनको समझता हूँ, because he is यार जीनियस यार। उनकी कोई भी फिल्म हो उनकी एक्टिंग तो स्पेशल होती है, बट स्क्रिप्ट सब्जेक्ट भी लाजवाब होती है। एंड ये सब्जेक्ट अगर आप jai bhim का देखोगे ना तो आप बोलोगे कि इस पर फिल्म बनना बहुत ज़रूरी था, ये कॉन्सेप्ट पे फिल्म बनना चाहिए। एंड हालांकि ये रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है, आप शॉक हो जाओगे, आप शिवर करोगे। मैं स्टिल हैरान हूँ वो लास्ट का सीन देख के। आप बोल दोगे कि यार the way climax runs, the way she's crying, the way song is running in the background. And जब वो हाथ जोड़ती है ना, आप हार जाओगे, आप रो दोगे, आप बोलोगे कि नहीं यार अब मैं एनीवेज, फिल्म की कहानी की बात करूँ तो मैं कहानी में आप इतना डूब जाओगे कि आप कांपने लग जाओगे। और दूसरी बात ऐसा है कि फिल्म कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा धीमा लगता है, लेंदी लगता है, लेकिन आप फिल्म को छोड़ोगे नहीं। अब देखो, मेरे जैसा बंदा जो रात को 12 बजे देखना शुरू करता है और 3 बजे तक देखना देखते ही रहता है, वो भी रात के टाइम पे, तो फिर बहुत बड़ी बात है। क्योंकि रात को वैसे भी कोई भी एंटरटेनिंग फिल्म देखो नींद आती है, लेकिन जो नींद उड़ा दे वही होती है असली film. And Jai Bhim is that important film, that so much important film, I can't describe in words. It's a must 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 watch film, must watch film. आप लोग को जाकर देखना ही पड़ेगा सच में। अगर आप लोग नहीं देखते हो फिल्म तो आपको मेरा रिव्यू देखने का कोई हक नहीं है। अब देखो, इस फिल्म की कहानी को जैसे कि तीन आदिवासी समाज के लोगों को गलत फंसाया जाता है और उनके साथ दिल दहलाने वाला अत्याचार किया जाता है, एंड वो इतना शॉकिंग रहता है, आप देख लोगे तो आप बोलोगे कि यार ये कैसे। एंड सोचो ये रियल स्टोरी है, एंड ये भी सोचो कि उस टाइम पे ऐसे कितने लोगों के साथ क्या क्या हुआ रहेगा जिनकी सुनवाई तो क्या गिनती भी नहीं हुई रहेगी। वो सब चीज़ आपको सोचने पे मजबूर करता है ये फिल्म। अब देखो, इस फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर ना और अच्छा हो सकता था, प्लस इस फिल्म के जो गाने हैं ना, उनके अगर लिरिक्स को आप सबटाइटल में ध्यान से देखोगे ना, it was so hard hitting and so raws, आप बोल दोगे कि एकदम लाजवाब महसूस करके इस फिल्म को बनाया गया है, बहुत ही महसूस करके। एंड देखो, मैंने इस फिल्म को ओरिजिनल लैंग्वेज में देखा क्योंकि मेरे को तमिल गाना सुनना बहुत पसंद है। एंड दूसरी बात, हिंदी में भी अवेलेबल है तो आप लोग जाके हिंदी में भी देख सकते हैं amazon prime पे। अब देखो, इस फिल्म के कुछ कुछ सीन्स में काफ़ी डेप्थ नजर आएगी आप लोग को। एंड आज मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, मैं जितने भी तमिल फिल्म देखा इस साल की, उनमें से मंडेला, सरपटा परम्पराई एंड कर्णन, इन तीनों फिल्मों में जितने भी विलेजर्स लोगों ने एक्टिंग किया है ना, उनकी एक्टिंग इतनी लाजवाब है ना, ऐसा लगता है ये लोग असली सुपरस्टार्स है। बिकॉज इनके कैरेक्टर को आप ध्यान से देखना, ये कितना इन्वॉल्व होते हैं, ऐसा लगता है ये वही वो चीज़ को जी रहे हैं और वो करते आए। They all are so involve in that character. And वैसे ही आपको jai bhim फिल्म में भी देखने मिलेगा, जितने भी विलेजर्स हैं ना, उनके काम इतने लाजवाब है, आप बोल दोगे कि ये इंडस्ट्री में इतने टैलेंटेड लोग हैं, इतने टैलेंटेड लोग हैं, ऐसा कोई और इंडस्ट्री में नहीं होगा, ये मैं मुंह पे बोलता हूँ, because they all are very finest actors यार, क्या काम करते हैं यार, क्या काम करते हैं ये लोग। And so overall Jai Bhim is a very important and a very hard hitting film. And मैं इस फिल्म को दूंगा four out of five star. And इस पूरे फिल्म को देख के मैं इतना ही कहूँगा एंड एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि जब इंसान के सामने मौत आती है ना, तो इंसान का जात काम नहीं आता है, इंसान का साथ काम आता है। अगर आप लोगों ने भी ये फिल्म देख लिया तो कमेंट करके बताइए आप लोगों को ये फिल्म कैसा लगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then good bye, take care, God bless all and Jai Hind, Jai Bhim, bye.